मैं इसको सीटी मारता हूं तो भाई ये मेरे पास आता है भाई क्या ही टैलेंट है भाई ये घोड़ेगा सो हेलू एबरीवन कैसे वह आप सभी लोग सवगत एक और नहीं एपिसोड में यू डाई यू नूट कैसे वह आप सभी लोग आई होप कि सब बढ़िया होंगे तो कैसा कट रहा है भाई आप लोगे दिन ओके गईस तो भाई मुझे थोड़ा सा खाने का जुगाड करना पड़ेगा वेट सेकिंड मेरे पास खाने के लिए थोड़ा पोर्क है थोड़े लैक पीस हैं और बीफ भी है तो भाई चलो खाने तो चिकन लैक्पीस कुक्ट तुर्की लैकपीश दोर चलो तीक है कई तो फेलए पूजा कर ले है और पैठ पूजा के बास जैसे कि हमने आप लोगों से promise किया था कि आज हम इसको explore करेंगे यानि कि यह साथ कोई एक dungeon टाइप है और बहुत ही खतरनाक चीज़ है गाईज यह इसको explore करेंगे और यार देखो सामने से सूर्य की किर्णी मतलब सूर्य उधे हो रहा है सन्राइज हो रहा है तो इतना अच्छा लग रहा है यार मतलब लुक लाइक रियल लाइफ ओसम बहुत ही प्यारा लग रहा है और यार यह structure भी explore करेंगे यह क्या है और बाकी विलेज है यार मेरे घर के आगे मैंने नोटिस नहीं किया और यह लामा भाई साब जी ओ इस डिफ्रेंट वाइट लामा ब्राउन लामा एक साथ वो भी ओके यह कुछ अलग है और क्या यह रात हो रखी है या दिन हो रखा है और या सबसे बढ़िया मुझे इस गेम में फुट्प्रिंट लगते दे कि अब इसने इन्वीजिवल पोशन लिया हुआ है क्या मैं इसको ट्रेड कर सकता हूँ ओ टोटम ओफ अंडाइंग और यह क्या बई कोई ओफ ड्रैगन क्या इसमें ड्रैगन वाले कोईन होते हैं भाई तीन एम्बरेल के बदले एक डाइमंड यार मुझे है ना जल्दी स इस स्ट्रक्चर को देखने जाने वाला हूं कि इसमें क्या है फिर उसके बाद हम जाएंगे उपर एक्सफलोर करने के लिए कि उसके अंदर क्या निकलता है थोड़े से डर्ट चाहिए होंगे क्योंकि भाई उपर जाना है तो अब ऐसे उड़के तो जाऊंगा नहीं मैं तो मैं यहां से थोड़े डर्ट माइन कर लेता हूं ओके गाईस तो ओल्मुस्ट भाई थ्री स्टैक मेरे पास डर्ट का हो चुका है और सामने एक स्पाइडर है ओके भाई चलो अभी स्पाइडर से तो कोई डर नहीं है और हाला कि भाई अभी यहां पे कोई रोग गोलम बगएरा स्पॉन नहीं हो रखका भाई पिछली बार तो बहुत ही ज्यादा दिक्कत हो थी अपने को और सामने स्कैलीज है इंचेंटेट बो लेकर करके तो अभी पहले मैं वह सामने एक्स्प्लोर करूंगा यह क्या स्ट्रक्चर भाई और इसके इंदर हमें कुछ लूट मिलती भी है यह ऐसी यह स्ट्रक्चर बना हुआ है बस डिजाइन दार यह रात हो रखकी है वही क्योंकि तारे होते हैं रात को दिन में थोड़ी होते हैं तारे तो मैं सो जाता हूं यार मैं पानी में सो गया वा अंडर वॉर्टर स्लीपिंग माइनक्राफ्ट भाई सस्ते नसे करते हैं ज्याएं ओके तो दिन तो ऐसा होता है भाई इसमें अभी सूर сдел और बहुत यह चक्छा दिन है वाई और इस इस क्या इसमें गेटवेट है गया वट्द हैक कि मैं बटन दबा सकता हूं कुछ होगा लूँप कुछ वा लूब एक बटन यहां पर एक बटन यह पजल्द मुझे लग रहे हैं कुछ गड़वड है इसमें यह पजल्द क्या है कुछ पल्ले नहीं पड़ रहे हैं क्या यह सिरीफ एक टावर है क्योंकि इसके अलावा तो मुझे यहां कुस दिखनी रहा है चलो ौधाइज अपने साथ स्कैम हो गया है वहीं इसे टावर रगा देता हूं और देखा गाई यह यहां पर रखून ईंतल कोते हैं met की बसाएं परेटर लेकर भाग रहा है मेरीत को लिमोट जैंसे तो है ऐसे नाइस शेलो मैं यहां से वेस्ट ओन ले लेता हूँ ऐजी पीजी वेस्ट उनसवाम और यह बायोम भी कितना प्यारा यार बिल्कुल फ्रेट गयों में और एक अलदागर मस्त गयों मैं ये चलो तो हमना है यहां पर यहां से उपर जाता हूँ मैं एन आई होप कि मेरे पास तीन स्टेक है इतने में काम हो जाए भाई ओके थोड़ा सा ही उपर रह गया यह पता नहीं क्या होगा यार यहां पर इतना उपर क्या बना दिये इन गेम वालों ने बाकि मुझे एक बैल लगी वी दिख रहे है थोड़ा वैब दिख रहा है आसपास का सब दिख रहा है वई अच्छलो मैं पहूंचने वाला हूं वैसे हां मैं पहुंचने वाला हूं एक सेफ रस्ता जिससे कि मैं गिरू-विरू ना भई ठीक है भई ओके गईस तो मैं उपर आ गया हूँ वाट इन दे हैक ये स्ट्रक्चर भड़ा ही अलग है भई चलो मैं देखता हूँ यहाँ पर यह क्या लगा हूँ है भई यहाँ पर नीचे जाने का रस्ता है भई और मैं हाथ में तलवार ले लेता हूँ कुछ भी हो सकता है नीचे ओ अच्छा का सा डैमेज पड़ा भई मुझे लेकिन डैमेज हुआ ही नहीं ओके यहाँ पर वीदर्स का लेक इजी पीजी मिस्टीरियस स्टडी लोग क्या लिख है भई के अंदर कुछ एडवांस्ट मेंट कंप्लीट हुआ ओके स्टडी लोग इंट्री वन ओ भाई सहाब गाईज एक प्रोब्लम है और वो प्रोब्लम क्या है मैं आप लोग को बता देता हूँ कि इस बुक में लिखा हुआ था भाई ये एक बंदे के हाथों लिखी गई ये बुक और वो बंदा मर चुका है इस दुनिया में है नहीं वो बंदा और वो कहता है कि मैंने जो है ये जो विदर स्कल है ये इसके उपर ड्रोब किया था मतलब फैका था मैंने इस पे तो इससे कुछ स्पोन हुआ और वो बहुत ही जादा खतरनाक था तो यार अब देखो बहुत चुल है तो करना है तो पड़ेगा भाई हमें चलो हम भी इसको करते हैं ड्रोब और देखते क्या निकलता है भाई बंदा मर गयाता तो साइद हमें मर सकते हैं नोटा बीग डील सो लेट्स गो पता नहीं क्या होगा यहां पर कुछ नहीं हुआ ऐसे ड्रोब करना है न ओर भाईया अरे भाईया यह क्या था भाईया यह अच्छा यह कोई बोस वाट अरे बापरे अरे बापरी क्या करें यह तू भाईये हमने क्या कर दिया गाई इस रेड हुई है हमारे इसमें क्या कोई रेड हुई है क्योंकि वो भोपूसा तो बजा है रेड का आई तिंक वो डी स्पोन हो गया है भाई अरे यार उसको डी स्पोन नहीं होना था मतलब वो हमें एक बार मार के dispoon हो जाएगा अगर हम उसको हरा पाये तो हरा पाये नी तो वो dispoon हो जाएगा ओके तो ये वाला scene है क्या तो ऐसा करते हैं यहाँ पर सामने एक ओर है तो उसको try करते हैं defeat करने की तो चलो guys मैं दूसरे वाले पर आ गया हूँ and I hope कि यार अब काम बन जाए भाई हमारा तो वापस से नीचे जाता हूँ मैं लेने के लिए ये वैसे यार गाइस मैं एक चीज कर सकता हूँ मैं उसको ट्रैप करके मार सकता हूँ सायद से रुको जरा मैं देखता हूँ अगर मैं उसको ट्रैप करके मार पाया तो मैं यहां से यह भना देता हूं, और थोड़ा सा और प्रोटेक्ट कर लेता हूं इसको यहां पर ऐसे, चलो गाईस, अभी देखते हैं हम उसको मार पाते हैं का नहीं मार पाते, ट्रैप करके सबसे पहले तो यह सकल लेना है और यहाँ पे इस तरीके ज़ा फैक के अरे यार सई से नहीं फैका गया भाई अब डर लग रहा है सच में अरे भाई वाँ ट्यू एंड अरे भाई क्या डर लग रहा है इतना ज्यादा सच में गाईस भागो रहे ओके ओके भाई ओ भाई यह एनमी स्पोन कर रहा है ठीक है भाई देखो यहाँ पे एनमी स्पोन कर रहा है यह लेकिन वो एनमी जो नीचे गिर जा रहे है भाई भाई अब यह कहां से आ गया अब यह स्कैली कहां से आ गया वाट अब ये स्कैली वाट तरफार मैं ये स्कैली स्पोन कर रहा है यहां पर रुको भाई यहां पर मुझे कुछ बरना पड़ेगा मुझे यहां पर समान बरना पड़ेगा भाई इदर से तक ये स्पोन ही ना कर पाए इदर ओ भाई औरे भाई क्वारी यह कौनसा effect दे दिया इसने मुझी भाई मैं इसको मारू कैसे मेरे पास सिर्फ कुलाड़ी है और मेरे पास यह हतोड़ा है इसको मारने के लिए देखते हैं गाइस भाई ये क्या दे रही है अजीब सा डैमेज मुझे इसको जल्दी मारना पड़ेगा अरे भाई नहीं यार भाई अजीब यार ये जमीन में से कुछ निकल भी रहा है पता है मुझे मारने के लिए भाई ये क्या कोशिस कर रहा है भाई क्या यार ओके गाइस तो मतलब यार वो फिर से डी स्पॉन हो चुका है भाई मतलब हमको एक ही चांस मिलता है उसको मारने का लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि भाई उसको मार के ना अपने को बहुत ही बढ़िया लूट मिलेगी लेकिन यार इसको मारना बहुत ही ज्यादा टफ है यार यह एक नाइट मेर की तरह है भाई मतलब टफ से भी आ गया हमें पूरी तैयारी करनी पड़ेगी उसको मारने के लिए सबसे पहले तब हम उसको मार पाएंगे लेट्स गो बोई शोटकाट और यार यह एक अजीब सी चीज है यार देख रहे हो यह पता नहीं क्या है मोटा सा चलो इसको मारते हैं क्या मिलेगा मैं अब इसको हैल्थ कितना ज्यादा है भाई और यह भी हमें मारने आ रही है भाई इसमें हर चीज में मारने आ रही है इससे मुझे कुछ मिलेगा देखता हूं क्या मिला है इससे मुझे मिला है चीटीन ओके तो चीटीन का इसमें हम आर्मर बना सकते हैं हाँ मुझे याद है इसमें लिखा था चीटीन का आर्मर चिकन लेकपीस खा लिया थी, तर्की लेकपीस मैंने खा लिया है? यार अगर मुझे इससे थोड़ा सा डैमेंड मिल जाए ना, अगर मैं एमरल का जुगाड कर पाऊं और मुझे इससे मिल जाए डैमेंड, तो भैं मैं डैमेंड से बहुत सारे चीजे मना सकता हूं. और अभी गाईस मैं थोड़ा सा एडवेंचर करने वाला हूं आसपास और देखने वाला हूं कि भाई मुझे इस विलेज में विलेजर मिल जाए ताकि हम थोड़ा सा जो है खेती बाड़ी कर सके तो बस मुझे कुछ नहीं मुझे थोड़े सीड लाने होंगे और फिर अपने को यहां पर जुगाड हो जाएगा खेती बाड़ी का कि ऊपर चड़ने का रस्ता है हाँ यहां पर एक चेस्ट रखी है इसमें बीट रूट बुक और कैरट सब चीजे मिल गए मैं सब चीज उगा दूँगा भाई जितने भी चीज उगा सकता हूं ना मैं सारी उगा यहां पर डर्ट वाला घर भी है जिसमें हमने रात बिताई थी यास लेकिन इसमें कुछ है नहीं ओके अरे बहुत महेंगी है यार इसकी बहुत ज़्यादा महेंगा दे रहे हो भाई आप समान यार इतने महेंगा थोड़ी होता है बाकि गाइस इस गेम में तो यह है जितन एक डंजन है भाई बट अभी इसके अंदर मैं नहीं जाने वाला भाई मैं अभी प्रिपेर नहीं हुँ भाई इस डंजन में फाइट लेने के लिए बाकि यहां पर आसपास बहुत सारी चीज़े होती है जैसे आपको फुरी की लूट भी मिलती है बहुत सारी जगह उपे और यह मेरेको फुरी की लूट नहीं लग रही है यहांपे यह कबरिस्तान जैसा लग रहा है मुझे यह देखो यहांपे एक सकल है और विदर रोज और यहांपे कबर है भाई और यहांपे दरवजजा भी है जिसके अंदर भाई भूत वाट? ओली क्रैप भूत है अभी आत्मा ये कहां से आ गई? आजा आजा, तेरे को मार के रहूँगा मैं. अभी भाई, बाई साब, ये मारने वाली है मुझे. अंदर जाओ. ओ भाई मैं चुप गया, क्या मैं आत्मा उसे बच सकता हूँ? मुझे वैसे लगता नहीं है, क्योंकि आत्मा ये तो कहीं से भी आ जा सकती है. ओ भाई, जितनी बार भी ये चेस्ट खोलरों में उतनी बार ये आ रहे हैं भाई. ओले, यार, इनने मारी दिया मुझे भाई. तो गाइस, यार, मेरी एक सबसे बड़ी गलती थी, कि भाई, मैं उस कवर वाले section में गया, मेरे को वहाँ पर जाना नहीं चाहिए था, गाइस बिलकुल भी, क्योंकि भाई, वहाँ से ऐसे भूत निकले, उन्होंने मेरा पीछा ही नहीं छोड़ा भाई, और वह उन्होंने पोड़ी फ्री की लूट मिलने वाली है, और यह क्या चीज है भाई, यार, यहां पे ना, अलगी फिलम हो रही है, यार, यहां पे बहुती अलग-अलग चीज़ आए जा रही है, और भाई, मेरी बहुत सारा समान, जो है मेरा dee spawn हो गया, और यह damage, poison damage दे रहा है, यह बहु यह अपने आपी dee spawn हो जाते हैं मारने के बाद, यह चीज अच्छी है भाई, इस game में, कि कम से कम एक ही बारी मार पाते हैं वो मुझे, उसके बाद वो dee spawn हो जाते हैं, चलो यार, guys, अपने को कुछ बनाना पड़ेगा, इसके अंदर कुछ ऐसा, कि भाई, जो हमें power दे, regeneration दे, और हमें थोड़ा powerful बनाए इस game के अंदर, और सामने एक ruin portal है, तो चलो भई, तो यहाँ पे gold का block लगा हुआ है उपर, वो मैं निकालूँगा और एक यहाँ पे, okay, oh, fortune one, flint and steel, और यह क्या भी ghost cloak, रुको क्या मैं यह charms में पैन सकता हूं, ghost cloak, साइध यह use करना होगा, म हमें कुछ चीजे देगा, यह देखो, कुछ abilities देगा, जो कि मेरे यहाँ पे दिखाई थी है, यह abilities देगा, invisible speed glowing resistance, okay, तो मतलब थोड़े time के लिए हमें बचा लेगा, यहार मतलब अपने को loot करके बहुत बढ़िया चीजे मिल सकती है, यह देखो guys, क्या बढ़िया लग रहा मुझे पता है बढ़िया अटैक करेंगे मुझे पे, और यह देखो, यहाँ पर rare वाला भी है भाई, भागो, ओ सामने एक गोलम भी है, ओ भाई, क्या उचाला इसने मुझे, सूवर ने, भाई भागो भाई, यहाँ पर तो सूवर भी उचाल उचाल के मारते है भाई, guys, य यहीं पर ही है वो सूवर, शिट मैन, अरे भाई, अब उसको कैसे मारूंगा भाई, मैं उस सूवर को यार, वो पीछे-पीछे आ रहा है मेरे, देखो, अद्रिश्य है वो भाई, वो उचाल-उचाल के मारेगा भाई, मुझे मैं पानी में जाके मारूंगा इसको, क्योंकि यह गेम रेज कर देगा, मुझे लग रहा है, बहुत, मतलब यार, इसका गेम का नाम, अलग है यार, कुछ मतलब, इस पर मैच नहीं हो रहा है, चलो भाई, अच्छी सुरवात है गेम की, इतना ज़्यादा हम मर गए है, और मर मुरा के भाई, यह समान लेके आ रहे हैं, अ आप लोगों को दिखाने वाला हूं मस्त वाला, यह देखो गाईस, मैं इसको CT मारता हूं, तो भाई, यह मेरे पास आता है, भाई, क्या ही टैलेंट है भाई, यह घोडे का, बहुत ही जबरदस्ट टैलेंट है, यह देखो, मैं थोड़ा दूर हूं इस से, यह देख रहे ह गोड़े गोड़े को में अपने घर के पास तक लिया भाई और अभी गाईS यह अंदर तो खेर नहीं जा पाएगा या जा पाएगा तो फाइनली गाईस अपने पास भई अपने एक घोड़ा भी हो गया जो हमारे सिटी बजाने पर हमारे यह बनाने के लिए हमें सबसे पहले यह बनाना पड़ेगा और Totर्टर ब्लैंड बनने के लिए हमें लीड covidric गर्ट बनेगा और प्यूटर ब्लैंड को हम जब फरनेस में जलाएंगे तो फिर वो यह वाला इंगट बन जाएगा प्यूटर इंगट तो इसलिए बनाए क्योंकि मुझे बनाना यह मैजिक वर्ग बैंच और मुझे प्लैंक चाहिए होंगे च्यार एक, दो, तीन, च्यार और अभी मेरे पास सबी चीज़े आ चुके तो भाई मैं यह मैजिक वर्ग बैंच जो है बना सकता हूँ और गाईज, यह मैजिक वर्ग बैंच मैंने इसलिए बनाए क्योंकि बहुत सारी चीज़े अब हमारी इस मैजिक वर्ग बैंच में बनेगी और गाईज, देखो, यह इसका इंटरफेस कुछ इस तरे का दिखता है भाई और इसके अंदर बहुत तगड़ी तगड़ी चीज़े बनते हैं, मतलब यह देख रहे हो, आप मैजिकल चीज़े बनती हैं इसके अंदर जैसे आपकी भाई, यह एल्डर स्टैचू हो गया यह एक पिकैक्स हो गई, जो कि बहुत ही तगड़ी पिकैक्स है बढ़ गई, इनके लिए मुझे यह एक अजीब अजीब चीज़े बनानी पड़ेगे, तो सबसे पहले तो यह सैडो जैम है, बढ़ गई, सैडो जैम बनाने के लिए हमें यह कुल, यह कुरूसीबल बनाना पड़ेगा, और यह कुरूसीबल भाई, कुछ इस तरीके से बन अपने पास जो है, बहुत सारा वीट हो जाए, और वीट से मैं ट्रेडिंग करूँगा, ट्रेडर के साथ, और उससे एमरल्ड वगयरा खरीद लूँगा, और फिर अपने पास डायमंड भी आ जाएगा, और फिर अच्छे खासे गेर आ जाएंगे, और अपन जो है इस गे पाइंगे, और मेरे पास एक्स्ट्रा हार्ट हो घाए, वो जपजी साहिए, और अगर में मरतां तो यह एक्स्ट्रा हार्ट चले जाते है, यह मतलब कई बारी में मर जाओंगा, तो फिलाल से घूडा है, तो इससे खहरा ठैवलिंग जो यह थोड़ा आसान हो जाएगा, इ और आप घोडे को जो आना इसको पहले आपको बैंड की बैंड करना होगा उसके बाद यह आप इसको भुला सकते हो तो देखो गैस अब मैं इस पर के दबाता हूं ना तो यह इसका इस लिखाता है घोडे का जिसमें हैल्थ है स्पीड है जंफ है और वास का coordinate है यहाँ पे खड़ा हुआ है साहट से और अगर मैं H दबाता हूँ इसके उपर बैट के तो यह दिखा रहा है This is already your personal horse मतलब हमें H दबा के इसको personal horse करना पड़ता है तभी यह जो हमारी CT पर जाने पर आएगा अभी देखो यह देख रहे हैं गाईस एक CT पर आता है भाई हमारा घोडा यह बात गाईस तो कैसा लगा गाईस आप लोगो को हमारा यह horse I hope कि बढ़िया लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो भाई प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए and don't forget to subscribe अगर आप चैनल पर नए होतो हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाईस तब तक के लिए बाई टेक केर see the next episode and as always चाओ चाओ